दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप बिना कुछ इन्वेस्ट किए अपने खुद का गैजेट्स का ऑनलाइन बिजनेस चालू कर पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं lakshit sethiya और आप देख रहे हैं social seller academy. और इस वीडियो में मैं आप सभी को गैजेट्स के ऑनलाइन बिजनेस के ऊपर सारी इन्फॉर्मेशन दूंगा। और अगर आप मुझे जानते हो तो आपको पता होगा मैं चीज़ों को ऊपर ऊपर से नहीं बताता, मैं इन डेप्थ इन्फॉर्मेशन दूंगा कि क्यों गैजेट्स का बिजनेस प्रॉफिटेबल होता है, कैसे आप गैजेट्स के बिजनेस को शुरू कर सकते हो, कौन सा wholesaler है जिनसे आप गैजेट्स लेके ऑनलाइन बेच सकते हो और इनफैक्ट किस तरीके से आप खुद की गैजेट्स की एक ब्रांड बना सकते हो, कैसे मार्केटिंग कर सकते हो, कैसे सेल्स कर सकते हो। ये जो सारी इन्फॉर्मेशन है, ये सारी चीज़ें इस बिजनेस के अंदर कवर्ड होगी। तो बेसिकली अगर आपको कोई ऑनलाइन बिजनेस चालू करना है या खुद का ecommerce बिजनेस चालू करना है तो ये वीडियो आप एंड तक के ज़रूर देखना। आपको पता है एप्पल हर साल ईयरपॉड्स बेच के $10 बिलियन कमाता है, हर साल स्मार्ट वॉचेस बेच के $12 बिलियन का बिजनेस करता है। इससे हमको ये पता चलता है कि ये इंडस्ट्री कितनी ज़्यादा बड़ी है। अब आपको इंडिया का एग्जाम्पल देता हूँ। अमन गुप्ता, बोट के फाउंडर, जिनको हम सभी शार्क टैंक इंडिया के कारण जानते हैं। आपको पता है बोट ने सिर्फ 4 साल के अंदर 8 लाख से ज़्यादा कस्टमर्स बनाए हैं। लास्ट ईयर बोट की रेवेन्यू 1500 करोड़ रुपए की थी। और इनिशियली इनका बिजनेस मॉडल एकदम सिंपल था। ये चाइना से वाइट लेबल में प्रोडक्ट लेते थे, अपनी ब्रांडिंग करवाते थे और इंडिया में लाके इन प्रोडक्ट्स को सेल करते थे। आज भी इनका बिजनेस मॉडल ऑलमोस्ट सेम है। ये यहीं पे डिजाइनिंग करते हैं, चाइना से प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर होके आता है इंडिया पे और उसके बाद इंडिया में हर जगह सप्लाई करते हैं। बेसिकली जितनी भी मैन्युफैक्चरिंग है उसको इन्होंने आउटसोर्स करके रखा है और सिर्फ मार्केटिंग के बेसिस में ये अपने ब्रांड को कंटिन्यूसली ग्रो कर रहे हैं। और यकीन मानिए दोस्तों, ये गैजेट्स का मार्केट इतना बड़ा है कि आप भी अपनी खुद की एक ब्रांड लॉन्च कर सकते हो। इनिशियल लेवल से बताऊं तो अपना खुद का गैजेट्स का ऑनलाइन बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो, उसके बाद खुद की गैजेट्स की ecommerce ब्रांड लॉन्च कर सकते हो। अब ये चीज़ कैसे करनी है इस वीडियो में मैं पूरा एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन सबसे पहला क्वेश्चन यही आ जाता है कि आखिर में गैजेट्स इतना प्रॉफिटेबल क्यों है। सबसे पहला रीजन है कि इसका साइज छोटा होता है और जनरली प्रोडक्ट का जो टिकट साइज होता है, मतलब प्रोडक्ट का जो MRP होता है, उसका प्राइस होता है, वो काफ़ी ज़्यादा होता है। इतना सा ईयरपॉड होता है वो 12,000 रुपये का आता है। तो इसी के चलते आपको जो मार्जिन मिलती है, जो प्रॉफिट मिलती है, वो काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। अब साइज़ छोटा होने की वजह से इसकी शिपिंग काफ़ी सस्ती हो जाती है और वेयर हाउस करने में भी बहुत ज़्यादा जगह नहीं लगती। अगर आप गैजेट्स को देखेंगे तो इनकी बहुत ज़्यादा वैरायटी नहीं होती, जिसके कारण बहुत बड़े लेवल का स्टॉक नहीं रखना पड़ता। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, इसकी मार्केट में डिमांड बहुत ज़्यादा है। आज की डेट में हर इंसान को ना गैजेट्स चाहिए, भले उनको ऑपरेट करना आए या ना आए। यूँ देखा जाए तो गैजेट्स ना एक प्रकार का मॉडर्न ज्वेलरी बन गया है। अब इस बिजनेस में बहुत सारे इंडियंस घुसे नहीं है क्योंकि लोगों को नहीं पता कि किस तरीके से मैन्युफैक्चर करते हैं या फिर कैसे इंपोर्ट करके प्रोडक्ट लाते हैं चाइना से। अक्सर लोगों को ऐसा इंपोर्टर या ऐसा wholesaler नहीं मिलता जो डायरेक्टली चाइना से इंपोर्ट करके लाए, जिनके साथ वो अपना बिजनेस चालू कर सके। और इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए इस वीडियो में हमने एक ऐसे wholesaler को रिसर्च करके लेके आया है जो कि एक इंपोर्टर हैं जो चाइना से इंपोर्ट करके लाते हैं, जिनसे आप प्रोडक्ट लेके आगे रीसेलिंग कर सकते हैं या फिर खुद का स्टॉक रख के ecommerce कर सकते हैं या फिर अपनी खुद की एक गैजेट्स की ऑनलाइन ब्रांड बनवा सकते हैं। आज जिस wholesaler को मैं फीचर करने वाला हूँ अपनी वेबसाइट में, इनकी बिजनेस का नाम है शौर्जो होलसेल। सारे लोग इनको शौर्जो के नाम से जानते हैं। इनका खुद का नाम है मयंक झा। ये बेसिकली कानपुर से है और इनके साथ 1000 से ज़्यादा रीसेलर्स जोड़ के काम कर रहे हैं। हमने इनके पूरे बिजनेस को अच्छे से वेरीफाई किया कि किस तरीके से ये बिजनेस करते हैं। ये बेसिकली डायरेक्टली चाइना से प्रोडक्ट आउटसोर्स करके लाते हैं और यहाँ सारे रीसेलर्स या होलसेलर्स को सप्लाई करते हैं। ये खुद डायरेक्ट इंपोर्टर है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ये पूरे कार्टन्स में इंपोर्ट करके लेके आते हैं यहाँ पे। अगर आपको खुद का गैजेट बिजनेस चालू करना है तो इनके साथ कनेक्ट होके आप गैजेट्स का ऑनलाइन बिजनेस कर सकते हो। इन्होंने 2018 में इस बिजनेस को चालू किया था। इंडिया में बहुत कम ऐसे इंपोर्टर्स हैं जो डायरेक्टली चाइना से लाते हैं और जो आपके लिए भी वाइट लेबल में चाइना से प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग करवा सकते हैं। मतलब अगर आपको भी अपनी खुद की ब्रांड नेम प्रिंट करवाना है किसी ईयरपॉड में या किसी वॉच में, तो आप इनको बताओ, इनको एक सर्टेन क्वांटिटी का ऑर्डर दो जिसके बारे में मैं आगे बताऊंगा, और ये चाइना से डायरेक्टली उस तरीके के प्रोडक्ट को आपके लिए बनवा के लेके आ जाएंगे। अब इनके पास आपको बहुत सारे अलग अलग प्रोडक्ट की वैरायटी मिल जाएगी। इनके पास आपको स्मार्ट वॉचेस मिल जाएंगे, ईयरपॉड्स मिल जाएंगे, स्पीकर्स मिल जाएंगे, ईयरबड्स मिल जाएंगे और भी अलग अलग प्रकार के गैजेट्स मिल जाएंगे। मैं आपको क्लोज फोकस करके दिखाता हूँ इनके जो सारे प्रोडक्ट्स हैं ये काफ़ी ज़्यादा हाई क्वालिटी के, ताकि ना आपको अच्छे से ट्रस्ट हो जाए। मैं आपको इनके वेयर हाउस की फुटेज दिखाता हूँ। देखिए ये ऐसा इनका पूरा प्रॉपर वेयर हाउस है जहाँ पे ये अपने प्रोडक्ट को रखते हैं। देख रहे हो कितने सारे प्रोडक्ट्स है और ये सारे प्रोडक्ट्स सिर्फ कुछ ही महीनों का स्टॉक है। ये कुछ महीनों के अंदर वापस खाली हो जाता है, वापस नया स्टॉक आता है। मैं आपको क्लोज फोकस करके दिखाता हूँ कुछ इस तरीके की क्वालिटी के इनके प्रोडक्ट्स है, आप देख सकते हैं। जब भी किसी रीसेलर्स का या कस्टमर का ऑर्डर रिसीव होता है इनको, ये कुछ इस तरीके से प्रोडक्ट को पैक करके रखते हैं और उसके बाद पैक होने के आधी घंटे के बाद प्रोडक्ट सीधा शिप हो जाता है। तो ऑर्डर बुक करने के आधी घंटे के बाद आपको अपनी ट्रैकिंग आईडी मिल जाती है। अब ना इनके साथ बिजनेस करने का भी प्रोसेस एकदम ईजी है। आप सिंपली इस नंबर पे इनको व्हाट्सएप कर सकते हो। जैसे ही आप व्हाट्सएप करोगे ये आपको अपनी ब्रॉडकास्ट लिस्ट पे ज्वाइन कर लेंगे। आपको हर दिन प्रोडक्ट्स के ब्रॉडकास्ट आएंगे। उसके बाद जो भी प्रोडक्ट आपको खरीदना है आप इनको बताइए, आपके साथ ये व्हाट्सएप पे एक फाइनल ग्रुप बनाएंगे, उसमें आप अपने प्रोडक्ट को डाल सकते हो, कस्टमर के एड्रेस को डाल सकते हो और पेमेंट डिटेल्स डाल सकते हो। जैसे ही आपका ऑर्डर बुक होता है, जैसे कि मैंने बताया, आधी घंटे के अंदर आपको ट्रैकिंग आईडी मिल जाती है। अब दोस्तों बहुत जल्दी इनके खुद का रीसेलिंग मोबाइल एप्लीकेशन भी आ रहा है जिससे आप इजीली ऑर्डर को पंच कर सकते हो। अब दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि किसी भी wholesaler को फीचर करने के लिए हम उससे बहुत ज्यादा पैसा लेते हैं। हम बेसिकली देखते हैं कि उसकी सर्विस कितनी ज्यादा ट्रस्टेबल है और क्या हमारे लोग, हमारे सब्सक्राइबर्स उनके साथ कनेक्ट होकर अपने खुद का बिजनेस चालू कर पाएंगे कि नहीं। तो कुल मिला के हमारे लिए सर्विस सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। जिन होलसेलर्स की सर्विस अच्छी है उन्हीं को ही मैं अपनी वीडियो में फीचर करता हूँ। अब इनकी सर्विस के बारे में मैं बता दूं, इनके पास आपको लोएस्ट होलसेल प्राइस मिल जाएगा क्योंकि ये खुद ही इंपोर्टर है। इनके पास आपको कैश ऑन डिलीवरी की सर्विस मिल जाएगी। कैश ऑन डिलीवरी की सर्विस आपको भी पता होगा उन्हीं के ही पास मिलती है जिनके पास खुद का प्रॉपर अच्छा स्टॉक होता है। हाँ, बशर्ते आपको 200 रुपये एडवांस देना पड़ेगा कैश ऑन डिलीवरी में बुकिंग कराने के लिए, और ये इसलिए क्योंकि बहुत सारे फ्रॉड लोग होते हैं जो ऑर्डर करने के बाद रिसीव नहीं करते। अब इनके पास आपको फास्ट शिपिंग की सर्विस मिल जाएगी, ब्लू डार्ट और डिलीवरी दोनों है इनके पास। आप कोई भी प्रोडक्ट एक्सचेंज या रिटर्न कर सकते हो बशर्ते आपके पास प्रॉपर पार्सल ओपनिंग वीडियो हो तो।
एक और बहुत अच्छी सर्विस है इनके पास, जब भी आप कोई ऑर्डर बुक करते हो तो आपको प्रॉपर एक वीडियो मिल जाएगी उस प्रोडक्ट की, ताकि आप पहले ही देख सको उस प्रोडक्ट की क्वालिटी कैसी थी डिस्पैच होने के समय। इनफैक्ट दोस्तों जब आप परचेस कर रहे हैं इनसे तो आप लाइव वीडियो कॉल भी कर सकते हैं और प्रोडक्ट की क्वालिटी देख सकते हैं। अच्छा, सबसे बढ़िया चीज़ क्या है पता है, वो है इनके खुद का वीडियो का सेटअप। कुछ इस तरीके का सेटअप बना के रखें जिसमें ये रील्स वीडियो को शूट करते हैं। अब आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके की इनकी रील्स होती है जो ये अपने रीसेलर्स को देते हैं या ऑनलाइन सेलर्स को देते हैं, जो अपने सोशल मीडिया अकाउंट पे डालते हैं। और आपको पता है जो इस तरीके की रील्स होती है ये काफी ज्यादा फेमस होती है। जब आप इसको Instagram पे डालेंगे तो आपको भी बहुत सारे फॉलोअर्स आएंगे, बहुत सारे नए लोग आपको देखेंगे। तो दोस्तों कंटेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, फोटोग्राफी वीडियोग्राफी बहुत इंपॉर्टेंट होती है और इनकी फोटोग्राफी वीडियोग्राफी इतनी अच्छी है कि आपको ऑनलाइन सेल करने में ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, आधा काम इनकी फोटोग्राफी कर देगी। अब जैसे कि मैंने बताया ये रीसेलर्स को देते हैं, डायरेक्ट कस्टमर्स को भी देते हैं, जो होलसेल में दुकान वाले होते हैं, रिटेलर्स होते हैं, उनको भी देते हैं प्रोडक्ट। और जिनको अपनी खुद की ब्रांड बनाना है ये उनके लिए भी ऑर्डर लेते हैं और डायरेक्ट चाइना से वाइट लेबल पे आपके ब्रांड के नाम पे मैन्युफैक्चरिंग करके दे देंगे। इसके लिए ऑलमोस्ट एक महीने का वेटिंग टाइम लगता है, एक एडवांस पेमेंट लगती है। और आपको अप्रॉक्सीमेटली बताऊं तो एक ईयरपॉड आपको 650 से 700 रुपए का पड़ेगा, जिसको ईजिली आप मार्केट में 1500-2000 रुपए का बेच सकते हैं। अब हम मेन चीज़ के बारे में बात करेंगे कि किस तरीके से गैजेट प्रोडक्ट्स की ब्रांडिंग होती है, मार्केटिंग होती है और सेल्स होती है। सबसे पहले बात करते हैं ब्रांडिंग की। ब्रांडिंग हमेशा टेक ब्रांडिंग होती है जिसमें बहुत ज़्यादा ब्राइट कलर्स का यूज़ किया जाता है। अक्सर जो बैकग्राउंड कलर होता है वो ब्लैक होता है और उसके ऊपर जो हाईलाइट कलर्स होते हैं वो काफ़ी डार्क कलर्स होते हैं। आप देखिए बोट की ब्रांडिंग कैसी है, आप देखिए बाकी जो टेक कंपनीज है उनकी ब्रांडिंग कैसी है। जब आप कैनवा पे जाओगे और देखोगे तो ऑलरेडी वहां पे बहुत सारे आपको ऐसे डिजाइन्स मिल जाएंगे जिसको आप सिंपली लेके अपनी खुद की ब्रांडिंग कर सकते हो। अब बात करते हैं मार्केटिंग की कि यूजुअली मार्केटिंग कैसी होती है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है इसमें इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग, क्योंकि जो नई टेक कंपनीज होती है लोग उसको तुरंत यूज नहीं करते क्योंकि उनको किसी का रिव्यू नहीं मिला होता। तो जनरली अगर आपका कोई भी प्रोडक्ट है, ये कोई सेलिब्रिटी पहनता है या फिर कोई भी ऐसा इन्फ्लुएंसर पहनता है जिसको बहुत सारे लोग फॉलो करते हैं, तो वहां से Instagram पे देख के इसकी बहुत अच्छी रेपुटेशन क्रिएट होती है जिसको देख के लोग बाय करना शुरू करते हैं। लिटरली बताऊं तो जो भी वेरेबल गैजेट्स होते हैं उन पे क्वालिटी का एक्चुअल में उतना इंपॉर्टेंस नहीं होता, क्योंकि जो आम लोग हैं वो स्पॉट नहीं कर पाते कि कौन सी अच्छी क्वालिटी का ईयरपॉड्स है और कौन सी अच्छी क्वालिटी का नहीं है। सो बेसिकली लोगों के लिए ये इंपॉर्टेंट होता है कि वो ब्रांड और कौन यूज़ कर रहा है। अगर उनको ट्रस्ट हो जाता है कि हाँ भाई ये सेलिब्रिटी या फिर ये इन्फ्लुएंसर भी यूज़ कर रहा है, तो वो भी स्टार्ट कर देते हैं यूज़ करना। और एक बार जब आप इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग करना शुरू करते हो या एक बार किसी सेलिब्रिटी से या इन्फ्लुएंसर से वीडियो क्रिएट करवा लेते हो, तो आप उस वीडियो पे स्पॉन्सर्ड एड्स रन करना शुरू कर देते हो, जो कि फेसबुक या Instagram एडवर्टीजमेंट होती है। उस पर आप पैसा इन्वेस्ट करते हो ताकि वो और लोगों तक के पहुंचे और इवेंचुअली लोग सर्च करते हुए आपकी ब्रांड के पास आए। और दोस्तों ये सबसे अच्छी टेक्निक होती है। जब बोट मार्केट में आया था तो बोट ने हार्दिक पांड्या को साइन किया था। जब हार्दिक पांड्या आया तो अचानक से बोट की सेल्स बहुत ज्यादा ग्रो हो गई। तो इसकी सबसे अच्छी स्ट्रेटेजी यही है कि किसी इन्फ्लुएंसर के थ्रू मार्केटिंग कराओ और उसके बाद उस कंटेंट को लेके आप और प्रमोट करो और पेड प्रमोशन करो और इवेंचुअली उस ब्रांड को इतना बड़ा बना दो कि और इन्वेस्टर्स आके उसमें पैसा डालना शुरू कर दे। दोस्तों इन प्रोडक्ट की जितनी भी सेल्स होती है ये ऑनलाइन ही होती है। शुरू में आप सोशल मीडिया से सेल कर सकते हैं और जैसे ही जब आपका बिजनेस ग्रो तो आप शॉपिफाई में अपनी खुद की वेबसाइट बना सकते हैं।
बाकी अगर आपको भी डिजिटल मार्केटिंग सीखना है, कोई भी प्रोडक्ट ऑनलाइन सेल करने के लिए, फेसबुक एड्स के लिए, Instagram एडवर्टीजमेंट के लिए, तो उसके लिए हमारा पूरा प्रॉपर एक कोर्स है जिसमें हम स्पेसिफिकली ऑनलाइन प्रोडक्ट्स को किस तरीके से डिजिटल मार्केटिंग करते हैं वो सिखाए हैं। इस कोर्स के अंदर बहुत सारी अलग अलग टाइप की स्ट्रेटेजीज है जो हमने समझाई हुई है, आप जाके ज़रूर देख सकते हैं, लिंक कोर्स का डिस्क्रिप्शन पे। अगर वीडियो आप सभी को अच्छी लगी हो, आप चाहते हैं कि मैं इस तरीके की और केस स्टडी वीडियोस बनाऊं, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। कोई भी आपके मन में डाउट है तो मैं हमेशा बोलता हूं कमेंट ज़रूर कीजिए। और हाँ, अगर आपको इस तरीके का कंटेंट और अच्छा लगता है, अगर आप रेगुलरली वॉच कर रहे हैं हमारी वीडियोस, तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।